नमस्कार, आज हम लोग चर्चा करेंगे, आज हम लोग डिस्कस करेंगे JAUNDICE, JAUNDICE के बारे में। आगे बढ़ने से पहले हमें JAUNDICE से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उसके बारे में जानकारी होना ज़रूरी है। इसी प्रयास में आज हम इसके नॉर्मल पहले हम पैथोफिजियोलॉजी को समझने की कोशिश करेंगे, फिर हम इसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स पर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम JAUNDICE की अगर हम डेफिनेशन समझने की कोशिश करें तो इसे माना जाता है कि हमारे सीरम बिलिरुबिन का जो नॉर्मल लेवल है जब बढ़ जाता है तो JAUNDICE होता है। तो JAUNDICE में ये लेवल कितना बढ़ जाता है सीरम बिलिरुबिन का, ये भी मायने रखता है। नॉर्मली सीरम बिलिरुबिन का लेवल, नॉर्मल सीरम बिलिरुबिन का लेवल 0.3 टू 1.3 mg पर डेसीलीटर होता है। जब यह बिलिरुबिन का कंसंट्रेशन एक्सीड कर जाता है, सीरम बिलिरुबिन का कंसंट्रेशन 3 mg पर डेसीलीटर से ज्यादा हो जाता है, तब यह येलोइश अपीयरेंस हमारे स्किन या म्यूकस मेम्ब्रेन में आती है। तो इस तरीके से हमें पता चलता है कि हमारे बॉडी फ्लूइड्स में, या यूँ कहें कि हमारी बॉडी के भीतर बिलिरुबिन का कंसंट्रेशन बढ़ गया है। तो इस तरीके से एक आइडिया बनाया जाता है, इस तरीके से एक आइडिया लगता है कि अगर सीरम बिलिरुबिन का लेवल 3 mg पर डेसीलीटर से ज्यादा हो गया है तो यह सीरम बिलिरुबिन का लेवल हमारे बॉडी फ्लूइड में बढ़ गया है और इस वजह से येलोइश अपीयरेंस होता है स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन में। कहां पर? स्किन में हम सीधे देख सकते हैं, म्यूकस मेम्ब्रेन में देख सकते हैं। तो यही वजह है। बच्चों में हालांकि क्राइटेरिया थोड़ा सा डिफरेंट होता है। बच्चों में JAUNDICE कहने के लिए कहा जाता है कि अगर सीरम बिलिरुबिन लेवल 4 mg पर डेसीलीटर से ज्यादा हो जाए तब हम बच्चों में JAUNDICE कहते हैं। तो बच्चों में क्राइटेरिया थोड़ा ज्यादा क्यों रखा गया, बच्चों में क्यों ज्यादा रखा गया है ये क्राइटेरिया? ऐसा इस वजह से किया गया है क्योंकि सामान्य तौर पर बच्चों का, बच्चों में हीमोलिसिस की प्रोसेस होती है और लीवर भी इमेच्योर होते हैं, तो इस वजह से वहां पर सामान्य से ज्यादा हीमोलिसिस की प्रोसेस होती है, इस वजह से वहां पर JAUNDICE कहने का क्राइटेरिया थोड़ा सा हायर रखा गया है। एक बात और भी है कि वहां पर हीमोलिसिस के लिए एक ब्रेस्ट मिल्क में पाए जाने वाला कंपाउंड भी रिस्पॉन्सिबल होता है, जिसे हम प्री गैंडा, प्री गैनाडाइऑल कहते हैं। तो ब्रेस्ट मिल्क में, ब्रेस्ट मिल्क में एक स्पेशल कंपाउंड भी पाया जाता है जिसे हम प्रीगैनाडाइऑल कहते हैं, वो भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये सारी चीजें थोड़ी इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए हम इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। सीरम बिलिरुबिन का लेवल 4 mg पर डेसीलीटर से ज्यादा अगर बच्चों में होता है या न्यूबॉर्न में अगर है तभी हम उसे JAUNDICE कहते हैं। तो ये इसके कारण हैं। चलिए अभी हम समझने की कोशिश करते हैं मेटाबॉलिज्म ऑफ बिलिरुबिन। बिलिरुबिन कैसे मेटाबोलाइज होता है और ये JAUNDICE की प्रोसेस, JAUNDICE होता कैसे है, इस चीज को अब हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो हमारा टारगेट क्या है अभी? Metabolism of bilirubin. Metabolism of bilirubin, ये एक हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिलिरुबिन। हम इसे अब समझने की कोशिश करेंगे, इसके बारे में अब हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। जब हम लोग बिलिरुबिन के मेटाबॉलिज्म को समझ लेंगे उसके बाद हम JAUNDICE की ओर हम अप्रोच करेंगे कि JAUNDICE कैसे होता है और इसके क्या-क्या फिजिकल एग्जामिनेशन के दौरान क्या-क्या चीजें देखने को मिलती हैं। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कॉन्जेनिटल JAUNDICE के बारे में। इसके साथ ही साथ हम देखने की कोशिश करेंगे कि JAUNDICE का कारण कहां पर है। तो इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। JAUNDICE को हम पूरा का पूरा एक टारगेट लेकर के चल रहे हैं, लेकिन उससे पहले हम डिस्कस करते हैं मेटाबॉलिज्म ऑफ बिलिरुबिन के बारे में। यहां पर बात करेंगे मेटाबॉलिज्म ऑफ बिलिरुबिन की। तो जब हम इसकी शुरुआत करते हैं तो देखा जाता है कि हिम, जो कि सेनेसेंट आरबीसी से रिलीज होता है, रिलीज होने वाला हिम इसका बाई प्रोडक्ट है। जब सेनेसेंट आरबीसी या एरिथ्रोसाइट्स जब टूटते हैं तो उनके टूटने से हिम रिलीज होता है और यही हिम रॉ मटेरियल है बिलिरुबिन के प्रोडक्शन का। तो ये पॉइंट हमें समझ में आना चाहिए कि ये जो भी बिलिरुबिन बनता है वो बनता कहां से है? हिम से बनता है। तो ये बिलिरुबिन बनता कहां है, अब ये सवाल आता है। हिम से बना लेकिन बनता कहां है? तो इसके लिए बात कही जाती है कि इसका जो साइट है वो है स्प्लीन। तो इसका site of production, site of bilirubin production कौन है? वो है स्प्लीन। स्प्लीन में बिलिरुबिन का प्रोडक्शन होता है। कैसे होता है? एक्चुअली स्प्लीन जो कि रेटिकुलो एंडोथेलियल सिस्टम का पार्ट है, इसमें आरबीसी का ब्रेकडाउन होता है। इसमें आरबीसी का ब्रेकडाउन होता है जिसके बाद हिम रिलीज होता है।
और इस हिम के टूटने की अगली प्रक्रिया में, हिम के टूटने की अगली प्रक्रिया में बिलिरुबिन बनता है। यहां पर सवाल यह है कि यहां पर अगर हेमोलिसिस होता है तो यहां पर हिम को तोड़ते हैं, वो टूटता कैसे है, इसका क्लिनिकल फीचर क्या होता है? अगर कुछ ज्यादा ही टूटने लगे तो क्या होगा, स्प्लीनोमेगैली हो जाएगी, स्प्लीनोमेगैली हो जाएगी। लेकिन नॉर्मल तौर पर क्या होता है, ये किस तरीके से अपटेक होता है, उसके बारे में अब हम लोग चर्चा करेंगे। इस प्रक्रिया में सबसे पहले हिम ऑक्सीडाइज होता है। यहां पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है हिम का ऑक्सीजनेशन होता है, जिसके वजह से बिलीवर्डिन बनता है। क्या बनता है? बिलीवर्डिन। और उसके बाद ये रिड्यूस होता है बिलिरुबिन के रूप में। यहां पर अगर आप देखें तो आप समझ सकते हैं कि destruction of senescent red cell, और इस दौरान हिम रिलीज होता है। हिम का पहले ऑक्सीजनेज एंजाइम की वजह से ऑक्सीजनेशन होता, ऑक्सीडाइज्ड होता है ये बिलीवर्डिन में। उसके बाद बिलीवर्डिन रिडक्टेज एंजाइम की मदद से ये बिलिरुबिन के रूप में कन्वर्ट होता है। यह बिलिरुबिन एक्वस सॉल्यूशन में इनसॉल्युबल होता है। यह एक्वस सॉल्यूशन में इनसॉल्युबल होता है और ब्लड में आने के बाद बिलिरुबिन को आगे ट्रांसपोर्ट करने के लिए एल्ब्यूमिन से बाइंड करना पड़ता है। यहां पर अगर आप नाम देखें तो यहां पर एल्ब्यूमिन का नाम दिया हुआ, तो ये एल्ब्यूमिन से बाइंड करता है वन इस टू वन के रेशियो में। एक बात याद रखें कि unbound bilirubin blood brain barrier तक को क्रॉस कर सकते हैं और इस वजह से नियोनेटना, नियोनेटल हाइपर बिलिरुबिनीमिया कॉज कर सकते हैं। तो यहां पर आपको ध्यान देना होगा कि ये एल्ब्यूमिन से जुड़ करके आगे ट्रांसपोर्ट होगा। अगर ये अनबाउंड है तो ये ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर सकता है। अब इससे आगे की प्रोसेस थोड़ी खास होती है। ये जो भी बिलिरुबिन होते हैं ये एल्ब्यूमिन कॉम्प्लेक्स बना करके जो रिएक्शन यहां पर आप देख रहे हैं उसकी यहां पर हम लाइन डायग्राम के माध्यम से देख रहे हैं। तो बिलिरुबिन एल्ब्यूमिन कॉम्प्लेक्स ब्लड के रास्ते लीवर में पहुंचता है और यहां पर हिपैटोसाइट्स इसको पहले अपटेक करते हैं, हिपैटिक अपटेक होता है, उसके बाद साइटोसोलिक बाइंडिंग होता है, फिर कॉन्जुगेशन होता है। यहां पर आप देखेंगे तो हिपैटोसाइट्स ने क्या किया, इसको कॉन्जुगेशन किया और उसके बाद इसको सिक्रीट कर देते हैं।
तो इस तरीके से हम देखते हैं कि एल्ब्यूमिन बाउंड बिलिरुबिन डिसोसिएट होता है। ये जो अनकॉन्जुगेटेड जो बिलिरुबिन है ये डिसोसिएट होता है और यहाँ पर एक प्रोटीन कैरियर मॉलिक्यूल इसको अंदर की ओर ट्रांसपोर्ट करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रांसपोर्ट प्रोटीन मॉलिक्यूल है जिसको ट्रांसफर करेगा। हेपेटोसाइट के भीतर बिलिरुबिन दो साइटोसोलिक प्रोटीन के साथ जुड़ता है और यह इस तरीके से वापस प्लाज्मा में वापस नहीं जाता। तो यहां पर आकर के ये कुछ साइटोसोलिक प्लाज्मा से जुड़ करके यहां बाउंड हो जाता है, फिर ये बैक नहीं जा सकता है। ये इसके साथ अब खास बात देखी जाती है। इस दौरान होता क्या है, कॉन्जुगेशन जो बिलिरुबिन का होता है, अब आगे वह मेन प्रोसेस है। इस दौरान यह ग्लूकोरोनिक एसिड के साथ जुड़ता है। यह किसके साथ जुड़ता है? ग्लूकोरोनिक एसिड के साथ। पहले यह बनाता है बिलिरुबिन मोनोग्लूकोरोनाइड। यहां पर आप देख सकते हैं, ये बायोकेमिस्ट्री में भी काफी इंपॉर्टेंट है ये सारे स्टेप्स। बिलिरुबिन मोनोग्लूकोरोनाइड बनाता है, उसके बाद डाईग्लूकोरोनाइड बनाता है, डाईग्लूकोरोनाइड, और यह एंजाइम यूडीपी ग्लूकोरोनाइल ट्रांसफरेज एंजाइम के द्वारा, यहां पर देख सकते हैं यूडीपी ग्लूकोरोनाइल ट्रांसफरेज एंजाइम के द्वारा कैटलाइज होता है। और इस तरीके से यह अब धीरे-धीरे वाटर सॉल्युबल हो जाता है। तो अब ये कॉन्जुगेटेड, कॉन्जुगेशन किसके साथ हुआ आप देख सकते हैं, ये कॉन्जुगेशन किसके साथ हुआ, यहां पर ग्लूकोरोनिक एसिड के साथ हुआ। तो यहां पर कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन बाइल में आता है और कैसे आता है ये, अब अगली प्रोसेस यहां पर एक्टिव ट्रांसपोर्ट की प्रोसेस होती है और इसके लिए भी आगे एक स्पेसिफिक कैरियर की जरूरत होती है। अब आगे ये बाइल में एक्सक्रीट किया जाता है मिसल, मिस, मिसल कॉम्प्लेक्स बना करके कोलेस्ट्रॉल के साथ, फास्फोलिपिड्स के साथ और बाइल साल्ट्स के साथ। तो आगे की प्रोसेस यहां पर क्या होती है, यहां पर कोलेस्ट्रॉल, फास्फोलिपिड और बाइल साल्ट्स के साथ जुड़ करके आगे अब ट्रांसपोर्ट करेगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं किस तरीके से इसके डिफरेंट स्टेप्स आगे फॉलो हो रहे हैं। एक बार इसको फिर से हम रिवाइज करेंगे तो हम देख सकते हैं कि इसमें हुआ क्या, हिम पहले ऑक्सीडाइज हुआ, और ऑक्सीडाइज हुआ और उस प्रक्रिया में ये बना बिलीवर्डिन। बिलीवर्डिन बना, फिर रिड्यूस होकर के क्या बना? बिलिरुबिन बना। यह अभी क्या है? यह लिपिड सॉल्युबल है लेकिन वाटर सॉल्युबल नहीं है, तो इसको हम आगे ब्लड में ट्रांसपोर्ट करने के लिए एल्ब्यूमिन से बाइंड करते हैं। एल्ब्यूमिन से बाइंड करते हैं। ये वाटर अभी हाइड्रोफोबिक है कंपाउंड, तो इसलिए वाटर से बाउंड कर, एल्ब्यूमिन से बाउंड करते हैं और उसके बाद ये आगे ट्रांसपोर्ट किया जाता है ब्लड के द्वारा, इसके साथ एल्ब्यूमिन बाउंड बिलिरुबिन, और इसे अपटेक करते हैं हिपैटोसाइट्स। हिपैटोसाइट्स इसे अपटेक करते हैं। यहां पर इसको अपटेक करने के बाद यहां पर कुछ प्रोटीन्स होते हैं जो अंदर, जिसके माध्यम से कैरियर प्रोटीन के माध्यम से अंदर आता है और अंदर आ जाने के बाद फर्दर इसे साइटोसोलिक प्रोटीन लिग, लिगाडिन, यहां पर आप नाम समझ लें, लिगाडिन और जेड प्रोटीन के माध्यम से, जेड प्रोटीन यहां पर मैं थोड़ा सा लिख दे रहा हूं शॉर्टकट, उसके साथ ये बाउंड हो जाता है बिलिरुबिन। तो इससे क्या होगा? इससे होता यह है कि ये वापस नहीं जा सकता, ये अब अंदर ही पड़ा रहता है। इसके बाद अगली प्रक्रिया ये होती है कि बिलिरुबिन ग्लूकुरोनिक एसिड से जुड़ता है। किससे जुड़ेगा? ग्लूकुरोनिक एसिड से। और ये बनाता क्या है? पहले बिलिरुबिन मोनोग्लिसराइड बनाता है और फिर बिलिरुबिन डाइग्लिसराइड बनाता है। और इस तरीके से ये अब फर्दर अब इतना मैच्योर हो चुका है, ये वाटर सॉल्युबल हो चुका है कि ये यहां से अब वाटर सॉल्युबल कंपाउंड होने के नाते बाइल में एक्सक्रीट किया जा सकता है। लेकिन अभी भी इसको हम क्या कहते हैं? यहां पर जो बिलिरुबिन है उसे हम कहते हैं डायरेक्ट बिलिरुबिन। बात समझें आप, यहां पर जो अभी है ये है आपका डायरेक्ट बिलिरुबिन, ये है आपका डायरेक्ट बिलिरुबिन, जबकि यहां पर जो बिलिरुबिन था ये था इनडायरेक्ट बिलिरुबिन। तो ये लेवल हमें पता होना चाहिए, डायरेक्ट बिलिरुबिन कौन है, इनडायरेक्ट बिलिरुबिन कौन है, इनके बीच का हमें अंतर पता होना चाहिए। तो अगर हम इसके बारे में समझ पाएंगे तभी हम आगे क्लियर कर सकते हैं। तो ये आगे अब एक्टिवली ट्रांसपोर्ट किया जाता है और एक्टिव ट्रांसपोर्ट करने के लिए यहाँ पर इसे फर्दर आगे ट्रांसपोर्टेशन के लिए कोलेस्ट्रॉल की मदद मिलती है और किसकी मदद मिलती है? फास्फोलिपिड की मदद मिलती है, फास्फोलिपिड की मदद मिलती है और ये बाइल साल्ट के साथ जुड़ता है। तो ये बाइल साल्ट्स के साथ जुड़ता है, ये कुछ लोगों के साथ जुड़ करके फिर फर्दर आगे बाइल जूस के रूप में ये रिलीज किया जाता है। तो इस तरीके से हम इसके बारे में समझ सकते हैं कि ये कहां तक पहुंचा, ये अब आगे की प्रोसेस में जा रहा है और ये धीरे-धीरे क्या हो रहा है, ये हेपेटिक लीवर से निकल करके हेपेटिक डक्ट से बाहर आकर के ये क्या हो रहा है, कॉमन हेपेटिक डक्ट के द्वारा फिर उसके बाद ये गॉल ब्लैडर में जाएगा और आगे की ओर ये अब आगे ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। आगे की प्रोसेस को अब हम अपने अच्छे तरीके से दिखाने के लिए एक नेक्स्ट हम इमेज की मदद लेंगे, उसके बाद ही हम इसे डिस्कस करेंगे। इस इमेज के माध्यम से हम यहां पर देख सकते हैं राइट हेपेटिक डक्ट को, लेफ्ट हेपेटिक डक्ट को, जो आपस में मिल, मिल करके कॉमन हेपेटिक डक्ट बनाते हैं। और ये कॉमन हेपेटिक डक्ट इधर आप देखें तो एक सिस्टिक डक्ट है, सिस्टिक डक्ट जो कि गॉल ब्लैडर से आ रहा है। ये सिस्टिक डक्ट उसके साथ जुड़ करके ये कॉमन बाइल डक्ट बनाते हैं। तो पहले आपने क्या देखा, इसको याद रखें, कॉमन हेपेटिक डक्ट देखा, क्योंकि लीवर के बाद का कॉमन पॉइंट है कॉमन हेपेटिक डक्ट। बाइल के साथ मिल जाने के बाद, यानी जो गॉल ब्लैडर के साथ मिल जाने के बाद आप कॉमन बाइल डक्ट कहेंगे, और आगे ये फर्दर मिलता है पैंक्रियाटिक डक्ट के साथ और ये जा करके ड्यूडेनम के सेकेंड पार्ट में जा करके खुलता है। अब यहीं से हम बात करेंगे आगे की, इसको अब हम डिस्कस करेंगे, इसके आगे के पॉइंट्स को अब हम लोग यहीं से डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो अब हम लोग आगे की प्रोसेस के बारे में डिस्कस करेंगे और उसे डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे।